अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं FAISAL AHMED और आप देख रहे हैं instrument expert channel. जैसे कि आज हमारा एक टॉपिक था कि flow transmitter की calibration, उसमें मैं थोड़ा सा प्रोसीजर ओवरव्यू सिर्फ आपको बताऊंगा। उसके बाद क्योंकि हम calibration कर रहे थे, calibration काफ़ी दोस्तों को पता होता, पता होता है, अगर जिसको पता ना भी हो तो हम आपको प्रोसीजर बताएंगे कि calibration में फर्स्ट स्टेप्स क्या होते हैं। ये हम flow transmitter की calibration कर रहे हैं, तो four seventy five hard communicator use कर रहे हैं और न्यूमेटिक एयर प्रोसेस यूज़ कर रहे हैं। तो जैसे flow transmitter है और हमें पता होता है कि इसकी एक हाई साइड होती है और एक लो साइड होती है। तो ये देखें कि हाई साइड पे हमने प्रोसेस कैलिब्रेटर, जो कि ये कैलिब्रेटर है हमारा, इससे हम प्रोसेस प्रेशर अप्लाई करते हैं जो इसका प्रेशर होता है। और लो साइड ये देखें कि लो साइड हम ओपन टू एटमॉस्फेयर रखते हैं। ये देखें कि मैंने जो निकाल दी और ये ओपन टू एटमॉस्फेयर हो गया। ये पर्जिंग के लिए होता है, तो हम ओपन टू एटमॉस्फेयर इससे करते हैं। तो लो साइड मैंने ओपन कर दी और हाई साइड पे इसका जितना है ये फोर्टी के पी ए इसका जो इसकी जो है रेंज है flow की, तो फोर्टी के पी ए मैंने रख दी यहाँ पे। और हम लीन स्क्वायर रूट में उसकी रेंज निकालेंगे और उतना प्रेशर अप्लाई करेंगे। अगर यहाँ पे एक चीज़ समझने के लिए अहम है कि आप देखें कि जब flow transmitter कैलिब्रेट करते हैं तो काफ़ी लोग यहाँ पे परेशान हो जाते हैं कि स्क्वायर रूट रेंज क्या होगी। तो हार्ड कम्युनिकेटर से अगर आपके पास इसमें एक्सेस है तो आप लीनियर रखें और जितना प्रेशर है, जैसे zero to forty K P A की रेंज है तो आपने zero to forty K P A यहाँ प्रोसेस कैलिब्रेटर से अप्लाई करना है। मतलब ट्वेंटी पे ट्वेल्व मिलियम्स आएंगे, थर्टी पे फोर सिक्सटीन मिलियम्स और फोर्टी पे ट्वेंटी मिलियम्स, और परसेंटेज में हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। तो यहाँ से जब हम सिलेक्ट करेंगे, मतलब रेंज रेंज हमने transmitter की लीनियर में कर दी तो वो calibration के लिए आसान हो जाएगा। अगर हम हार्ड कम्युनिकेटर से रेंज उसकी स्क्वायर रूट में रखते हैं तो फिर हमें क्या होगा कि हम स्क्वायर रूट में रेंज निकालेंगे। तो स्क्वायर रूट में रेंज निकालने का फार्मूला है, वो आप अप्लाई करेंगे, उसके बाद रेंज निकल आएगी और वो रेंज आप अप्लाई करेंगे प्रोसेस कैलिब्रेटर से। तो जैसे मैंने आपको बता दिया कि ये इसकी एक हाई साइड है और ये एक लो साइड है। तो आपने लो साइड ओपन रख दी और हाई साइड से आपने प्रेशर दिया, हार्ड कम्युनिकेटर इस पर कनेक्शन हमने लगा दिए प्लस और माइनस पे, और टेस्टिंग जो है वो हम ओपन रखते हैं फील्ड में मेजर करने के लिए। तो अभी हम क्या करेंगे कि इसको आइसोलेट करेंगे। आइसोलेट कैसे करेंगे कि सबसे पहले हम लो साइड को क्लोज़ करेंगे, फिर इक्वलाइज़र ओपन करेंगे, फिर हाई साइड को क्लोज़ कर देंगे और फिर इक्वलाइज़र बंद कर देंगे और पर्जिंग यहाँ से वेंट करके और हाई साइड का कनेक्टर निकाल के यहाँ से हम प्रेशर अप्लाई करेंगे और जितनी रेंज होगी वो अप्लाई करेंगे हम। तो उम्मीद है कि flow transmitter का प्रोसीजर जो है वो काफ़ी दोस्तों को पता चल गया होगा। तो अगर किसी को ना भी आता हो तो फार्मूला है इसका स्क्वायर रूट का, कि वो आप फार्मूले से रेंज निकालें और उतनी रेंज अप्लाई करें। और बाकी प्रोसीजर जो सर्विस इन और सर्विस आउट का, अभी हमने जैसे calibration ख़त्म कर दी तो सर्विस आउट के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इक्वलाइज़र को ओपन करेंगे, फिर हाई साइड को ओपन करेंगे, फिर लो साइड को ओपन करेंगे, फिर इक्वलाइज़र बंद कर देंगे और उसके बाद थोड़ी सी पर्जिंग करा देंगे। तो transmitter हमारा सर्विस में आ गया। जो हमने calibration की वो calibration बिल्कुल सही है और रीडिंग हमारी सही आएगी, क्योंकि ये लाइन जो है इनकी टैपिंग पॉइंट इन पाइप से ली गई है या टैंक से ली गई है या किसी डिफरेंट क्रिएट जो। अच्छा, एक और चीज़, flow transmitter में हमेशा जो है वो इसकी प्रोसेस के लिए डिफरेंशियल डिफरेंट क्रिएट करने के लिए कोई प्राइमरी एलिमेंट लगाया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देखें कि इसका प्राइमरी एलिमेंट यहाँ पे ओरिफेस है, तो flow transmitter में ये ओरिफेस प्लेट जो है वो रिस्ट्रिक्शन के लिए दी गई है। तो हमारा जो प्राइमरी एलिमेंट होते हैं जिस तरह ओरिफेस हो गई, वेंचुरी ट्यूब हो गई, पीटा ट्यूब हो गई, flow नोजल हो गई, तो वो यूज़ होते हैं। तो flow transmitter हमेशा डीपी क्रिएट करने के लिए डीपी क्रिएट करके फिर ही निकाला जाता है और उसका प्राइमरी एलिमेंट हमारे ये हैं, जिस तरह ओरिफेस हो गई, तो यहाँ पे दो फ्लेंजेस हैं, उसके दरमियान में ओरिफेस लगाई गई है, ओरिफेस प्लेट। तो ओरिफेस प्लेट के भी आपको पता है कि उसके भी काफ़ी इकसाम हैं, जिस तरह एसेंट्रिक, सेगमेंटल और कंसेंट्रिक। तो ये तीन हमारे ओरिफेस के जो हैं वो टाइप्स हैं जो कि यूज़ होते हैं यहाँ पे ओरिफेस के अंदर। तो इसमें ओरिफेस की अगर बात आ गई तो ओरिफेस में दो होल भी होते हैं, एक वेंट होल, एक वीप होल। तो आपको पता आना चाहिए कि we weep whole और वेंट होल किस लिए यूज़ होते हैं। जो एक्सपर्ट हैं ओरिफेस में उनको पता होगा कि ये होल जो है उसमें क्यों लगाए जाते हैं। और ओरिफेस को लगाने के लिए ओरिफेस में सेंटर में जो होल होता है उसका मेन, उसमें बेवल होता है। तो बेवल हमेशा आउटसाइड पे होता है। तो जहाँ से अगर आपको ओरिफेस दिखाई जाए तो आपको पता होना चाहिए कि जो बेवल साइड है वो आउटसाइड होती है इसकी, तो हमें पता चल जाएगा कि ये ओरिफेस प्लेट की जो है वो आउटलेट है। अच्छा जी, हम बात करते हैं transmitter की। और जैसे हमने इसको सर्विस में ले लिया उसके बाद इसकी रीडिंग आना शुरू हो जाएगी। उम्मीद है कि काफ़ी दोस्तों को इसमें थोड़ी हेल्प मिली होगी। मैं हूं FAISAL AHMED और आप देख रहे हैं instrument expert channel. अल्लाह हाफिज़।